नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। ये बताते हुए बेहद ही ज़्यादा दुख हो रहा है कि बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध निर्माता निर्देशक johnny bakshi जी अब हमारे बीच नहीं रहे। जी हाँ, मिली जानकारी के मुताबिक बीते शुक्रवार 4 सितंबर को देर रात उनका निधन हो गया, जिसका दुख हमें बेहद ही ज़्यादा है। और आप सभी को बता दें कि johnny bakshi जी को लोग बहुत प्यार करते हैं और उन्हें बॉलीवुड के कई दिग्गज एक्टरों के साथ काम भी किए हैं। वैसे वह केवल एक बेहतरीन निर्देशक ही नहीं थे बल्कि एक बेहतर निर्माता भी थे। उन्होंने राजेश खन्ना और गुलशन ग्रोवर स्टारर फिल्म खुदाई का निर्माण किया था। और इसके अलावा johnny bakshi जी ने मंजिलें और भी हैं, मेरा दोस्त मेरा दुश्मन, फिर तेरी कहानी याद आई और इस रात की सुबह नहीं सहित कई ऐसे फिल्मों में निर्माता और सह निर्माता के तौर पर काम किया था। और johnny bakshi जी के करियर की आखिरी फिल्म हिमेश रेशमिया के साथ कजरारे थी और उनकी यह फिल्म साल 2010 में रिलीज हुई थी। और इस फिल्म में आपने हिमेश रेशमिया और सारा लॉरेन और अमृता सिंह को देखा होगा। वैसे इसके अलावा Johnny Bakshi ji Indian emotion pictures producer association का भी हिस्सा थे। जी हाँ, और इस एसोसिएशन के सक्रिय सदस्यों में से एक थे। और आप सभी जानते ही होंगे johnny bakshi जी सिनेमा प्रेमी थे। इसी के कारण उन्होंने हॉलीवुड के मशहूर अभिनेता मार्लोन और ब्रांडो से प्रेरित होकर अपने बेटे का नाम ब्रांडो रखा था। वैसे johnny bakshi जी ने बहुत सालों तक राज खोसला के सहायक के रूप में काम किया था। फिलहाल उनके निधन से बॉलीवुड इंडस्ट्री को एक बड़ा झटका लगा और ये सुनकर जी हाँ बेहद ज़्यादा दुख हुआ कि बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध निर्माता निर्देशक johnny bakshi जी अब हमारे बीच नहीं रहे, जिसका दुख हमें बेहद ही ज़्यादा है। तो हम लोग तरफ से सुप्रसिद्ध निर्माता निर्देशक johnny bakshi जी को भावपूर्ण श्रद्धांजलि और वे जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहे, हम लोगों की यही दुआ है। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।